जेफ जटके से सुबा अपने बैट से उठे, वो डरे होए थे कि कहीं उन्होंने अलाम मेश तो नहीं कर दिया और अपने ऑफिस में जानी के लिए लेट दो नहीं हो गए जब उन्होंने आइफोन में टाइम देखा तो पांच बच कर 34 मिनट होए थे और उन्होंने अलाम पांच बच के 45 मिनट का लगाया था लेकिन वो बहुत दुखी था, उसे पता था कि ये slow savings करके अमीर बनने के तरीके की थियोरी में कुछ ना कुछ तो गलत है वो जानता था कि वो एक rat race में फसा हुआ है, लेकिन बाहर कैसे निकलना है, वो उसे समझ नहीं आ रहा था The Millionaire Fastlane Book के author MJ DeMarco कहते हैं, कि Jeff क्या, इवन वो भी सी rat race का हिस्सा थे लेकिन उन्होंने इन रूल्स को समझा, जिससे वो इस scripted life, यानी rat race की life से बच पाए MJ कहते हैं, कि मैं एक lower middle class family में पैदा हुआ था, जहां पर हमें ये बताया गया था, कि Amir सिर्फ old age में ही बना जा सकता है वो भी पैसे जोड के, और जल्दी young बनना है, तो हमें या तो कोई celebrity बनना पड़ेगा, या फिर professional footballer author कहते हैं, कि एक दिन मेरे घर के पास Lamborghini नहीं आई, और हम सब बच्चे उसे देखके बहुत जादा खुश हुए, और फिर हम उस गाड़ी के पास गए और उस गाड़ी के owner से पूछा, क्या आप करते क्या हो, जिसकी वज़े से आप ये बड़ी गाड़ी ले पाए, और उ उसके बाद इनका belief system change हो गया, कि जवानी में अमीर बनने के और भी थरीके हैं, इसके बाद उन्होंने बिजनस के बारे में पढ़ना स्टार्ट किया, और वो सबसे पहले freelancer बने, और उन्होंने बागी लोगों के लिए website बनाना स्टार्ट किया, इसके बाद उन्होंने एक कहते थे कि मैं कल 3 बजे एरपूट पहुंगा, मुझे टेक्सी दिलवा देना, जब ये बात MJ ने अपने दोस्त को बताई तो वो हैरान हो गया, उसने कहा अगर तुझे इतनी मेल जाती है, तो तु टेक्सी बिजनस के साथ कॉन्टाइट कर ले, और टेक्सी वालों को हर ए अपने लिए कोई महेंगी चीज खरीदनी चाहिए, और मैंने भी अपने लिए लैंबरगीनी खरीद ली, लेकिन इसके बाद उन्होंने रिलाइज किया कि इस कार के साथ उन्हें हर बार पैसे खर्चने पड़ेंगे, जैसे कि हर कुछ महीने के बाद उन्हें 20,000 का इंजन लोग expect करते हैं कि उसके अंदर से जो भी निकलेगा वो high status वाला इंसान होगा, इसलिए उन्हें पता था कि वो normal T-shirts पैनके बाहन नहीं निकल सकते हैं, जिसकी वजह से उन्हें नई dresses लेनी पड़ी, और इस principle को Detroit principle कहते हैं, एक्चुली Dennis Detroit, mid 16th century में एक French philosopher थे, और उनके पा और इस कलती को उन्होंने बाद में realize किया और इस पर उन्होंने एक essay लिखा, जिसका नाम था Regrets on parting with my old dressing gown, तो इस rule की learning यह है कि जब भी हमें एक महंगी चीज के लिए पैसे खर्षते हैं, तो उसे maintain करने के लिए हमें बाकी चीजों पर भी पैसे खर्षने पड़ते हैं, 12 से हम ये गरीबों के तरह जीने के लिए क्यों बोल रहे हैं, तो इस चीज को समझने के लिए next point आता है, और वो कहता है the corn bread strategy, जैसे ही author ने अपनी company बेची तो उसके नए owners ने अपना main office, Arizona से shift करके, सेंट फ्रांसिस को ले गए, और author को पता था कि ये गलत तरीके से business कर रह हैं, क्योंकि सेंट फांसिस्को में एक normal office का rent भी 3,00,000 के करीब था, और बिजली भी बहुत महेंगी थी, इसलिए MJ बोलते हैं कि मेरा एक rule है, जो कहता है कि use corn bread strategy, यानि मकी की रोटी तब तक खाते रहों, जब तक तुम actual में अमीन नहीं बन जाते हैं, और champagne बाद में पीना जिसका मतलब यह है कि जब तक तुम्हारा business बहुत जादा पैसे नहीं बनाने लग जाए, तब तक business का हर profit, business में ही जाना चाहिए, अगर तुम अपने employees को महंगे lunches खिला रहे हो, और trips पर लेके जा रहे हो, तो यह champagne strategy है, जो short term में तो employees का moral boost कर सकती है, लेकिन long term में इसकी वज़े से company में कोई पैसा नहीं आएगा, तो इस point की learning यह है कि middle class लोग income के साथ साथ अपना standard भी increase कर देते हैं, जो की champagne strategy है, लेकिन cornbread strategy कहती है कि जब income increase हो, तो उसे businesses खोलने का try करो, और जब उसे काफी income आने लग जाए, तब इन expensive चीजों में पैसे खर्षना, एक sensible choice होग और अगर उन्हें अपना business अभी change करना है, तो उन्हें tech और employees में बहुत जादा पैसे invest करने पड़ेंगे, और वो इस वक्त वो इतने risk लेने के लिए ready नहीं थे, MJ ये भी जानते थे कि अगर उन्हें अभी अपना business पेच दिया, तो उन्हें उस business के लिए इतने पैसे मिलें कि उन्हें जिन्दगी भर कोई मजबूरी में काम नहीं करना पड़ेगा, इसलिए उन्हें अपनी company बेच थी, और जैसा उन्हें सोचा था वैसा ही हुआ, तीन साल के बाद Uber आ गई, जिसका tech बहुत strong था, और उसने पूरी market को disrupt कर दिया, तो इस point की learning ये है कि अपने businesses को अ वो बहुत proud फील कर रहे थे, वो खुशी से इतने excited हो गए, कि उन्होंने गाड़ी की maximum speed कर ली, और अचानक वो control खो बैठे, और गाड़ी एक palm tree में जाके बजी, लेकिन उनकी जान बच गए, MJ कहते हैं कि मैंने businesses इसलिए start किये थे, क्योंकि उसमें ace metric return होता है, यानि बहु जिससे मैं मर भी सकता था, इसलिए author कहते हैं कि जो भी business हम choose करें, उसमें dare principle को याद रखें, dare का full form है downside, asymmetric, risk, event, यानि ये देख लें कि हम वो ही business करें, जिसमें अगर वो business जूपता है, तो हमारी life में जादा negative impact नहीं आना चाहिए, next point कहता है the fired customer strategy, MJ कहते हैं कि सालों पहले मैंने एक और business start किया था, जिसमें customer बार-बार हर हफते, उनकी customer service को call करता रहता था, और उनका time waste करता था, MJ ने जब ये देखा तो उन्होंने अपनी team से कहा, कि ये customer हर हफते हमसे कितने की service लेता है, जब team ने सारा data collect किया, तो उन्हें पता चला, कि ये customer सिर्फ 800 पे का business द 200 पे खर्च करते हैं, तो कम से कम आपको उस customer से 200 पे दो कमाने ही चाहिए, वदना उसे business करने का कोई फाइदा नहीं है, यानि हमेशा ये मत सोचो कि हर इनसान को आपको अपने platform में लाना ही है, जैसे कि customer के पास choice होती है, कि वो किसी भी platform में जा सकता है, जैसे ही हमारे पास भी choice हैं, कि कौन से customer के साथ हम business करना चाहते हैं, rule no 6 कहता है, understand scripted life is not true, author कहते हैं कि हमें 5 चीजे बच्पन में गलत सिखा ही जाते हैं, और इसे हम script acronym से याद रख सकते हैं, जिसमें S का मतलब है schooling, जिसमें बच्पन के पहले 18 सान में सिर्फ हमें ये सिखा जाता है, कि हमें skills develop करनी हैं, जिनको use करके हम दूसरों के लिए जिन्दगी भर काम कर सके, author के पास एक couple आया था, उन्होंने कहां, कि वो 80 लाग के loan में हैं, जिसमें 35 लाग का loan उनका college का है, और 45 लाग का loan उनके नए घर का, और अब उनकी पूरी जवानी इन्ही लोंच को चुकाने में चल आर से आता है responsibility, यानि अगर हम life में जल्दी responsibility ले लेंगे, कि जल्दी शादी, जल्दी बच्चे करो, तो हमारी work, pay, दाय वाली जिन्दगी चल पड़ेगी, इसलिए better है कि पहले हम अच्छे तरीके से settle हो जाए, आय से आता है ignorance, 1961 में Milgram ने एक experiment किया था, जिससे ये पता च academic books को पढ़ना चाहिए, और अगर हमारा पस non-fictional books पढ़ने के लिए time नहीं है, या फिर English हमें उतने अच्छे से समझ नहीं आती, तो हम Google application डाउनूड कर सकते हैं, जहां पर 1200 से जादा book summary's available है, जिनने हम पढ़ भी सकते हैं, और सुन भी सकते हैं, तो अगर हम अपने slave mindset को enjoy कर सकते हैं, MJ कहते हैं कि मैं अभी 55 साल का हूँ, और sking करते हो ये पिछले साल में गिर गया था, और फिर तीन हफदों तक sking नहीं कर पाया, इन शॉट जिस तरीके से जो 30 साल में मैं sking करता था, वो अब 55 साल में नहीं कर सकता, उसी तरीके से अपनी जरवानी बरबाद क करके ये सोचना कि हम गरीबी में अमीर बनके खुश होंगे, ये गलत concept है, और इन fake promises पर यकीन मत करो, जल्दी अमीर बना जा सकता है, तीस से आता है taxation, अगर हम एक normal decent job भी ले ले लेते हैं, तो उसमें हमें करीबं 30% tax देना पर सकता है, यानि एक साल में करीबं तीन महीने क कि महनत से जो हमने पैसे कमाई हैं, वो हमें सरकार को देने पड़ेंगे, इतना ही नहीं, property का tax हमें जिंदगी भर देना पड़ेगा, गारी पर tax देना पड़ेगा, इवन की सुई पर tax देना पड़ता है, इसलिए tax law को समझना हमारे बहुत ज़रूरी है, दोस्तों ये सारी बाते हमने आपको MJ Demarco की book, Unscripted, The Great Rat Race Escape, From Wage Slavery to Wealth से बताई है,